नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 7 फरवरी 2024 के डेली एडिटोरियल और करंट अफेयर्स एनालिसिस में आपका स्वागत है। काम की न्यूज़ेस देखिए आज बहुत कम है दोस्तों, बट जो कुछ न्यूज़ेस मैं आप में डिस्कस करूँगा उसमें आपको प्रीलिम्स के और मेंस के बड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मिलेंगे। जैसे आज साइंस एंड टेक का एक बहुत ही अच्छा आर्टिकल है कि भाई जोडाइकल डस्ट की मिस्ट्री क्या है। ओवरऑल अगर अर्थ से कोई स्पेसक्राफ्ट निकलता है मान लीजिए जुपिटर के लिए और मार्स के लिए, और बीच में जो उसको स्पेस सिस्टम में डस्ट मिलती है वो डस्ट आती कहाँ से है, इसकी एक बड़ी ही जबरदस्त टेक्निकल एनालिसिस यहाँ पे की गई है। तो इस आर्टिकल को सबसे पहले डिस्कस करने वाले हैं, इसके साथ तीन चार आर्टिकल्स और हैं। तो डिटेल में सात फरवरी के एडिटोरियल्स को हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। बिना टाइम वेस्ट किए आगे चलते हैं। तो भाई देखिए यहाँ पे इंट्रोडक्शन कैसे कर रहा है ऑथर। ऑथर बता रहा है कि अगर आप एक स्पेसक्राफ्ट को सोलर सिस्टम में साइंटिफिक मिशन के लिए भेजते हो आउटर रीचेस, आउटर रीचेस मतलब दूर, सोलर सिस्टम में अमूमन जब भी ओवरऑल कोई स्पेसक्राफ्ट जाता है तो सैटेलाइट जाता है, तो या तो वो लो अर्थ ऑर्बिट में जाएगा, ठीक है ना, या फिर वो ओवरऑल जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में जाएगा जो कि पैंतीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पे है, या फिर वो मून तक जाएगा। अभी मून के आगे जाना है मान लो किसी को, मार्स के भी आगे जाना है, मान लो उसको जाना है जुपिटर तक, जैसे कि एक जूनो एयरक्राफ्ट था नासा का, वो जुपिटर तक गया था। अब यहाँ पे ऑथर बता रहा है कि कई बार ऐसा होता है कि स्पेसक्राफ्ट चला, अब स्पेसक्राफ्ट कई बार कुछ ऐसे जोन से निकला जहाँ पे बहुत ज्यादा डस्ट है, उस डस्ट ने उस स्पेसक्राफ्ट के जो सोलर पैनल्स हैं उनको डिस्टर्ब कर दिया, खराब कर दिया, सोलर पैनल्स को उखाड़ लिया। लेकिन ठीक है, जो स्पेसक्राफ्ट था वो काफी स्टर्डी था, वो उसके इंपैक्ट को झेल गया और आगे जाता रहा और फाइनली वो जुपिटर के ऑर्बिट में पहुँच गया। ये बेसिकली नासा के स्पेसक्राफ्ट जूनो की बात कर रहे हैं जो कि 2011 में लॉन्च हुआ था, ठीक है ना, और वो फाइनली 5 जुलाई 2016 को जुपिटर के पोलर ऑर्बिट में भी पहुँच गया। लेकिन बीच में जब वो मार्स के पास से गुजरा तब जो डस्ट थी उस डस्ट ने उसके जो ओवरऑल आप कह सकते हो सोलर पैनल्स थे उनको उखाड़ दिया, उनको खराब कर दिया। तो जूनो स्पेसक्राफ्ट के जो सोलर पैनल खराब हुए थे इसके ऊपर एक इंडियन साइंटिस्ट ने जबरदस्त रिसर्च की और बहुत ही इंटरेस्टिंग आउटकम्स निकाले हैं। तो साइंटिस्ट हैं फिजिकल रिसर्च लेबोरेटरी अहमदाबाद में, इन्होंने यहाँ पे ये रिसर्च की हुई है। क्या कहती है रिसर्च, साइंटिस्ट का नाम क्या है, जयेश पी पाबरी, और उन्होंने 2021 का ओवरऑल 2021 में पेपर पब्लिश किया। ओवरऑल पेपर का नाम था monthly notices of the Royal Astronomical Society, इसमें उनका एक्चुअली में पेपर छपा था। तो बेसिकली उनका यह बोलना था कि जो जूनो एयरक्राफ्ट अर्थ से निकला और जुपिटर गया, तो जब ये 1 से 5 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट के बीच में था तब इसके साथ क्या-क्या हुआ, किस जगह पे कितनी डस्ट आई, इसकी उन्होंने कुछ एनालिसिस की। एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट क्या है इसको मैं आपको थोड़ी देर में बताता हूं। इसके साथ साथ बता दूँ दोस्तों, मैंने कुछ और टॉपिक्स आपके लिए अपलोड किए हैं। जैसे एक टॉपिकल है, टॉपिक है आपका edible oil sector in India, काफी इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम्स पर्सपेक्टिव से, एडिबल ऑयल सेक्टर। फिर इसके आगे अगर हम बात करें हरियाणा डोमिसाइल रिजर्वेशन लॉ, ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गया। इसके साथ साथ एडवेंचर टूरिज्म इन इंडिया, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आप समझ सकते हैं, मेंस पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है और इन्हीं टॉपिक्स में आपको प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से बहुत सारी चीजें इंपॉर्टेंट मिल जाएंगी। इंडिया जापान रिलेशनशिप, फिर नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, फिर आपका role of technology in public domain services, फिर इंडिया एक्सपोर्ट प्रमोशन स्कीम, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है चूंकि रिसेंटली ईपीसीजी, ड्रॉबैक, MEIS, इन सबको लेके काफ़ी सारे अपडेट्स आए हैं, रोड टैप, ठीक है ना। उसके बाद United Nations Human Rights Council, इसमें तो प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से भी आपको कुछ मिल जाएगा। तो ये जो सारी वीडियोस हैं, ये जो सारे टॉपिक्स हैं, आज ही सुबह मेरे मेंटरशिप कोर्स 2024 में अपलोड हुए हैं। मेंटरशिप कोर्स इस समय पे बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल हो रखा है। उसकी वजह यह है दोस्तों कि बहुत कम टाइम बचा है एग्जाम में, तो अब इतने कम टाइम में आपके पास ऑब्वियस सी बात है टाइम बहुत कम है, हज़ारों की तादाद में वीडियोस ऑलरेडी अपलोडेड है, इसमें टेस्ट सीरीज भी है, तो ऑटोमेटिकली इसके अंदर जितना कंटेंट ऑलरेडी अपलोड है इसको पढ़ने में अच्छा खासा समय जाएगा। तो आप चाहें तो उस कोर्स को अवेल कर सकते हैं। बहुत ही ऑर्गेनाइज तरीके से इस पर्टिकुलर कोर्स में आपके लिए वीडियोस अवेलेबल हैं, प्रीलिम्स के लिए भी वीडियोस अवेलेबल हैं, मेंस के लिए भी वीडियोस अवेलेबल हैं और कोर्स इस समय मोस्ट अफोर्डेबल है, इससे ज़्यादा अफोर्डेबल शायद ही कहीं पे होगा। आप आराम से आ सकते हैं। जब आप मेन सेक्शन में एंट्री मारेंगे, यहाँ पे आपको फोल्डर वाइज सेलिब्रेशन मिल जाएगा। एथिक्स का अलग फोल्डर है, जीएस पेपर वन का अलग, जीएस पेपर टू का अलग, थ्री का अलग, फोर का अलग, प्रीलिम टिडबिट्स का आपको अलग फोल्डर मिलेगा। इन सब में रेगुलरली वीडियोस अपलोड हो रही हैं, theme based topic, mains topic, तो आप चाहें तो ओवरऑल इस कोर्स को ऑप्ट इन कर सकते हैं। Overall almost approximately six thousand rupees का ये कोर्स है और इसमें काफी कुछ आपको सीखने के लिए मिल जाएगा। जो ये टॉपिक्स मैंने अभी बताए ये आज सुबह ही इसमें अपलोड हुए हैं और डेली के बेसिस पे सुबह या शाम को इस प्रकार के टॉपिक्स अपलोड होते रहते हैं। जिस जिस हिसाब से मैं टॉपिक्स को बनाता जाता हूँ, बनते जाते हैं, मैं और विनीत सर उसी हिसाब से ही अपलोड होते जाते हैं। तो do opt for the mentorship course, आपको डेफिनेटली इसमें मदद मिलेगी। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। तो हाँ, हम एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट की यहाँ पे बात करें तो क्या होता है दोस्तों एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट? एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट आपने अक्सर का सुना ही होगा दोस्तों। ये होता है distance between earth and sun. Earth और सन के बीच के डिस्टेंस को आप एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट बोलते हो। अब अगर ओवरऑल मार्स का डिस्टेंस देखा जाए फ्रॉम सन तो it is 1.52 astronomical unit. चूंकि अब ऑब्वियसली बात है अर्थ और सन के बीच का जो डिस्टेंस है इसका आप एक आइडिया ले रहे हो तो वो वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट बोल दिया। तो जब भी एस्ट्रोनॉमिकल मूवमेंट की यूनिट की मेजरमेंट्स मार्स से या जुपिटर से ली जाती है तो सन के रेफरेंस में ली जाती है। तो बेसिकली मार्स सन से 1.52 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स पे है और जुपिटर सन से 5.2 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स की दूरी पे। अभी जो 2021 में पेपर रिलीज किया यहाँ पे पाबरी साहब ने, उन्होंने इस पेपर में एनालिसिस में एक चीज देखी कि भाई जब भी स्पेसक्राफ्ट अप्रोक्सीमेटली 1.5 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट की दूर पे होता है तब वहां पे सबसे ज्यादा डस्ट देखने को मिलती है, तब वहां पे सबसे ज्यादा फ्लक्स देखने को मिलता है। अब आप बोलोगे फ्लक्स ऑफ डस्ट क्या है? तो flux is the number of dust particles flowing through a given area per second. एक पर्टिकुलर गिवन एरिया में पर सेकंड जितने ज्यादा डस्ट के पार्टिकल बह रहे होंगे उतना ज्यादा आप बोलोगे कि फ्लक्स है। तो जब वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट से क्योंकि वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट पे आपका अर्थ है तो ये सन है, इधर आपका अर्थ है, तो यहाँ से वन से लेके फाइव एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स के बीच में डस्ट की डेंसिटी सबसे ज्यादा कहाँ पे, फ्लक्स कहाँ पे, इसके ऊपर एनालिसिस की यहाँ पे पाबरी साहब ने। और पाबरी साहब की एनालिसिस से यह पता चला कि यार अप्रोक्सीमेटली 1.5 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स पे बहुत ज्यादा डस्ट है, और 1.5 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स मतलब सबसे मार्स के पास, मार्स के पास बहुत ज्यादा डस्ट पाई जाती है, यह पता चला। ओके, और साइंटिस्ट ने यह भी बताया कि ये जो डस्ट है ये सोर्स है जोडाइकल लाइट का, Z O D I S E A L। अब भैया ये जो फ्लक्स बोल रहा हूं ना मैं डस्ट का, ये जो मैं एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स आपसे बोल रहा हूं, ये जो मैं जोडाइकल लाइट बोल रहा हूं, ये किसी भी यूपीएससी प्रीलिम्स के क्वेश्चन में एमसीक्यू में आपको नजर आ जाएगा। तो जो कुछ भी मैं यहां पे बोल रहा हूं उसको बहुत ध्यान से अपने दिमाग में बैठा के चलना। In any prelims question these information can be asked, तो ध्यान से। तो अब जोडाइकल लाइट क्या होती है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से। तो जोडाइकल लाइट सनलाइट है जो कि स्कैटर की गई है इंटरप्लेनेटरी डस्ट के द्वारा। तो भैया अर्थ मार्स के बीच में, मार्स से आगे चले जाएं तो जुपिटर, वीनस, इन सब के बीच में जो डस्ट पाई जाती है स्पेस में, वो डस्ट क्या करती है, सनलाइट को स्कैटर कर देती है। तो ये जो स्कैटर्ड सनलाइट होती है इसको आप जोडाइकल लाइट बोलते हो। तो zodiacal light almost entire path of ecliptic में पाई जाती है। एक्लिप्टिक क्या है? एक्लिप्टिक मतलब वो पाथ है जिस पाथ पे सन मूव करता है over the course of a year, ठीक है। तो भैया इंटरप्लेनेटरी डस्ट जब सनलाइट को स्कैटर करके फैला देती है तो जो फैली हुई लाइट है वो जोडाइकल लाइट होती है। ये किसी भी एक वन लाइनर में आपसे पूछा जा सकता है, यूपीएससी में भी, एसएससी में भी, ठीक है ना भाई। अब सबसे खास बात दोस्तों ये है कि भाई जोडाइकल लाइट के दम पे ही और, और भी बहुत से फैक्टर्स के दम पे पाबरी साहब ये पता कर रहे थे डस्ट सबसे ज्यादा कहां मिली। तो पता चला 1.5 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट पे मिली और 1.5 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट के पास क्या है, तो वहां पे है भैया मार्स। तो मार्स को वजह बताई जा रही है इस एस्ट्रोनॉमिकल डस्ट की, और मार्स के साथ साथ मार्स के जो दो मून हैं उनको वजह बताई जा रही है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट की। अब ये जो मार्स के दो मून हैं इनका नाम क्या है, एक का नाम है डीमोस, एक का नाम है फोबोस, ठीक है ना भाई। मार्स को ग्रीक माइथोलॉजी में गॉड ऑफ वॉर बोला जाता है, और जो इस मार्स के दो मून हैं इनको इसके ट्विन सन्स बोला जाता है, इनको बोला जाता है god of dread and god of panic. Okay, अगर आप मार्स के मून, मून की बात करो तो इन मूनों को डिस्कवर किया गया था 1877 में एसएफ हॉल के द्वारा। डिमोस और फोबोस में बड़ा कौन है, तो फोबोस बड़ा है। Phobos is the bigger moon among the Mars two moons. और ये जो फोबोस है वो धीरे धीरे करके मार्स के पास आ रहा है at the rate of six feet per century. तो ऐसा बताया जा रहा है कि आगे आने वाले कई लाख करोड़ों सालों में ये जो पर्टिकुलर, अ, फोबोस है वो जाके मार्स से टकरा जाएगा या फिर टूट के मार्स के चारों तरफ एक छोटी सी रिंग बना लेगा। इनफैक्ट अगर आप देखो तो फोबोस के ऊपर एक 10 किलोमीटर वाइड क्रेटर भी पाया जाता है। इस क्रेटर को नाम दिया गया है जो आपके एसएफ हॉल थे इनकी वाइफ के ऑनर में, इनका नाम था एंजेलिन स्टिकी।
एंजेलिन स्टिकनी। 1877 में जो एस एफ हॉल थे, उन्होंने बोला कि भाई मार्स को बहुत लंबे समय से वो पढ़ रहे थे, लेकिन वो पढ़ पढ़ के बहुत परेशान हो चुके थे। होता है ना कि इंसान के जीवन में एक समय आता है कि वो किसी चीज़ की बहुत लंबे समय से कोशिश कर रहा है और बाद में उसे लगे कि यार ये कोशिश सक्सेसफुल नहीं आएगी, होगी तो इसको छोड़ दो। तो एक समय पे एस एफ हॉल भी इस कोशिश में थे कि यार छोड़ देता हूं, इस पर्टिकुलर पढ़ाई में कोई आउटकम निकल नहीं रहा। लेकिन उस समय पे एंजेलिन स्टिकनी जो कि एक मैथमेटिशियन थी, उन्होंने इनकरेज किया कि आप करते रहिए। और जस्ट अगले दिन ही फोबोस को स्पॉट किया किसने, एस एफ हॉल ने, और छह दिन बाद डीमोस को स्पॉट किया। तो मार्स के जो दो मून थे इनको एस एफ हॉल ने ढूंढा है और इन मून की प्रॉपर्टीज को आज की डेट में जो ओवरऑल साइंटिस्ट है वो पढ़ रहे हैं। अब पाबरी साहब ने यह पता किया कि भाई मार्स और इसके जो दो मून है, यही वजह है कि 1.5 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट के पास इतना ज्यादा फ्लक्स ऑफ डस्ट है। तो वो जो फ्लक्स ऑफ डस्ट कहां से आ रहा है, इन दो मून से आ रहा है। अब किस बेसिस पे बोला गया, इसमें भी थोड़ी साइंटिफिक क्यों मतलब आप कह लो थीसिस है। हो सकता है इतनी साइंस आपको लगे कि सर ये कितनी काम की, बट जरूरी है दोस्तों। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी इंसान की तैयारी, एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, या फिर आप एक इंक्विजिटिव इंसान भी हैं, तो भी थोड़ा बहुत साइंस का देखो तो आइडिया आपको होना ही चाहिए। तो अगर आप देखो तो जो टेम्परेचर है फोबोस पे, ये दिन में होता है approximately minus four degree centigrade, और इसके जस्ट फ्यू किलोमीटर्स दूर नाइट साइड पे जो टेम्परेचर होता है वो माइनस एक सौ बारह डिग्री सेल्सियस होता है। तो कुछ ही किलोमीटर के गैप पे 108 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर डिफरेंस आ जाता है फोबोस के ऊपर। अब सबसे खास बात दोस्तों यहां पे यह है कि इतना कम टेम्परेचर फोबोस के ऊपर क्यों है, क्योंकि फोबोस के सरफेस पे प्रेजेंट है डस्ट, और इस डस्ट के अंदर हीट को होल्ड करने की कैपेसिटी नहीं है, और फोबोस के पास कोई एटमॉस्फेयर भी नहीं है कि वो हीट को होल्ड कर पाए। तो इतनी कम वहां पे हीट ट्रैप्ड है कि सब डस्टी डस्ट नजर आती है। तो एक तो फोबोस में कोई एटमॉस्फेयर नहीं है कि वो हीट को ट्रैप कर पाए, और दूसरा फोबोस की सरफेस पे जो डस्ट प्रेजेंट है वो डस्ट ओवरऑल हीट को ट्रैप कर ही नहीं सकती, इसलिए फोबोस इतना ठंडा है। डीमोस की बात की जाए तो डीमोस की जो एक्चुअल सरफेस है वो कई hundreds of metres of dust के नीचे दबी हुई है, समझ गया। अब इसमें ग्रेविटी का भी थोड़ा इंपैक्ट आ रहा है। डॉक्टर पाबरी का बोलना है कि जो दोनों मार्शियन मून्स है ना, और जो ग्रेविटेशनल इफेक्ट है मार्स का, इसका भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। क्या जो बहुत हैवी डस्ट है मार्स की, उसको तो खींच लेता है कौन, आपका मार्स, और जो लूज डस्ट है आपकी इन दोनों मून्स की, वो लूज डस्ट इधर उधर स्पेस में फैलने लगती है। क्योंकि ये जो दो मून है ना मार्स के, ये प्रॉपर स्फेरिकल नहीं है। अगर प्रॉपर स्फेरिकल होती है बॉडी तो उसका ग्रेविटेशनल फोर्स ज्यादा होता है, बट ये जो दोनों डीमोज और फोबोज हैं, इनका जो प्रॉपर बॉडी स्ट्रक्चर है वो भी पूरा स्फेरिकल नहीं है, तो इनकी ग्रेविटी कम है, तो जो हल्की वाली डस्ट है वो मतलब आपके एटमॉस्फेयर गलत कह रहा हूं, स्पेस में इजेक्ट कर जाती है, और वहां पे आपको जो फ्लक्स है किसका, डस्ट का, वो ज्यादा देखने को मिलता है। तो बेसिकली जो ज़ोडाइकल डस्ट है ये डीमोस और फोबोस कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, ऐसा बोला जा रहा है। अब इस डस्ट को कभी-कभी नाम दे दिया जाता है माइक्रोमीटियोराइट्स। अब सबसे बड़ा सवाल ये आएगा दोस्तों कि जो माइक्रोमीटेराइट्स हैं, जिनको आप one ten thousand of a gram बोलते हो, ये बहुत तेज़ी से मूव करते हैं और अगर स्पेस में ये बहुत तेज़ी से मूव कर रहे हैं तो किसी फास्ट मूविंग स्पेसक्राफ्ट से अगर ये टकरा जाते हैं तो उस पर बहुत सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ़ फोर्स डाल सकते हैं, उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, जैसा जूनो के साथ हुआ। क्या अर्थ के आसपास ऐसी कोई डस्ट नहीं है? बिल्कुल है दोस्तों। प्रॉब्लम यह होती है कि अर्थ में जब इस प्रकार के माइक्रोमीटियोर्स एंट्री मारेंगे, वो एटमॉस्फेयर से टकरा के बर्न अप हो जाएँगे फ्रिक्शन की वजह से। लेकिन डीमोज और फोबोज में कोई एटमॉस्फेयर है ही नहीं, तो वहाँ पे ये बर्निंग वाला प्रोसेस हो नहीं पाता है, इसलिए उनकी सरफेस के ऊपर बिल्कुल आप कह लो डस्टी डस्ट है। इनफैक्ट अगर अर्थ में भी दोस्तों कोई एटमॉस्फेयर ना हो, जिंदगी खत्म हो जाए, तो कई हो सकता है lakhs and billions of years बाद अर्थ के सरफेस पे भी बहुत सारी डस्ट पड़ी नजर आए। समझ गए? तो फोबोस और डीमोस में जो इतनी बड़ी क्वांटिटी में डस्ट पड़ी हुई है, यही डस्ट 1.5 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स के आसपास इतना ज्यादा डस्ट का फ्लक्स क्रिएट करती है। और कोई रीजन यहाँ पे साइंटिस्ट को और इंक्लूडिंग पाबरी जी को नहीं मिल पा रहा है कि 1.5 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स के पास इतना ज्यादा डस्ट का फ्लक्स कहाँ से आया। ठीक है भाई, तो ये था आर्टिकल। आई होप आपको मजा आया उस आर्टिकल में कुछ ना कुछ यूजफुल जानने को मिला। फिर भाई मालदीव्स अपने प्लान को एक्सेलरेट कर रहा है कि वो कैसे ना कैसे करके इंडिया के ऊपर से अपनी डिपेंडेंस को हटाए, फिर चाहे वो टूरिज्म हो, फिर चाहे वो रॉ मटेरियल्स का इंपोर्ट हो, फिर चाहे वो मेडिकल टूरिज्म की चीज हो, ये सब चीजों को एक एक करके देखते हैं। देखिए जनवरी में काफी बवाल हो गया था, डेप्यूटी मिनिस्टर्स जो थे मालदीव्स के, उन्होंने उल्टे सीधे कमेंट कर दिए थे, आपको पता ही होगा हमारे पीएम के ऊपर। पीएम साहब उस समय पे लक्षद्वीप गए थे। अब पीएम साहब तो अपनी कैपेसिटी में लक्षद्वीप की टूरिज्म तो बढ़ाएँगे ही ना भाई, इंडिया को टूरिज्म को तो बढ़ाएँगे ही, लेकिन मालदीव को बात पसंद नहीं आई। मालदीव को लगा कि भाई इंडिया वाले तो टूरिज्म की इंडस्ट्री को तबाह करने के ऊपर उतारू हैं। अब उसी समय पे जो मालदीवियन प्रेसिडेंट थे मोहम्मद म्यूजू, इन्होंने बोला कि यार चाइना के साथ टाइज अच्छे करेंगे। तो जब इंडिया मालदीव के टाइज बिगड़े, मोहम्मद म्यूजू निकल गए चाइना, और चाइना जाके उन्होंने जी जिनपिंग से बोला कि भाई आप ज्यादा से ज्यादा चाइनीज टूरिस्ट को मालदीव के अंदर भेजो। और जी जिनपिंग तो भैया एंटी इंडिया स्टांस रखते ही हैं, तो उन्होंने बड़ी तादाद में मालदीव के टूरिस्ट को भेजना भी शुरू किया और एक्चुअली में इसका इंपैक्ट देखने को मिला है दोस्तों। अगर आप 2023 के पहले 35 दिनों को और 2024 के पहले 35 दिनों को कमजोर मतलब कंपेयर करो मालदीव्स में टूरिस्ट के रिस्पेक्ट में, तो भैया अगर आप देखें तो इंडिया से 2023 के पहले 35 दिनों में 21,460 टूरिस्ट गए थे मालदीव्स, जबकि 2024 के पहले 35 दिनों में सोलह टूरिस्ट गए थे मालदीव्स। तो डेफिनेटली एक ड्रॉप तो देखने को मिला है नंबर ऑफ इंडियन टूरिस्ट में जो कि मालदीव्स ट्रेवल कर रहे हैं। तो आप ये कह सकते हो ये बॉयकॉट की वजह से भी हो सकता है, कुछ लोगों को गुस्सा आ गया मालदीव्स के ऊपर, कुछ लोगों ने प्लान कैंसिल कर दिए कि यार बिना मतलब की पॉलिटिक्स में नहीं पड़ना, बट डेफिनेटली इंडिया से जो जाने वाले टूरिस्ट हैं इन मालदीव्स वो कम हुए हैं। अच्छा, इंडियन टूरिस्ट ही कम नहीं हुए, एक और कंट्री के टूरिस्ट कम हुए, वो है रशियन। रशियन टूरिस्ट भी जो पहले 35 दिन था 2023 का 26,305 गए थे, और जो पहले 35 दिन है 2024 के उसमें बाईस हजार पाँच सौ सतहत्तर गए थे।
ठीक है, तो इंडिया से जो टूरिस्ट गए हैं उनमें ड्रॉप देखने को मिला है, लेकिन एक कंट्री ने इस शॉर्टफॉल को कंपनसेट कर दिया। अगर आप 2023 के पहले 35 दिनों को और 2024 के पहले 35 दिनों को कंपेयर करें तो 2023 में पहले 35 दिनों में one lakh ninety seven thousand two hundred and fifty two tourist आए थे मालदीव्स में, और 2024 के पहले 35 दिनों में two lakh twenty two thousand five hundred and two tourist है। तो अगर इंडियन टूरिस्ट जो कि बहुत सिग्निफिकेंट प्रोपोर्शन बनाते हैं मालदीव्स के टूरिस्ट का, अगर वो यहाँ पे कम हो रहे हैं तो भाई ओवरऑल टूरिज्म कैसे बढ़ रहा है मालदीव्स के अंदर? तो इसकी वजह यह बताई जा रही कि चाइना ने भाई थोक के भाव पहले 35 दिनों में टूरिस्ट भेजे। 2023 में अगर आप देखो तो पहले 35 दिनों में केवल छह चाइनीज टूरिस्ट गए थे मालदीव्स, जबकि 2024 के पहले 35 दिनों में 25,303 चाइनीज टूरिस्ट मालदीव्स गए। तो नो डाउट इंडिया के शॉर्टफॉल को मोर देन कंपनसेट कर रहे हैं ये चाइना के टूरिस्ट। और चाइना हो सकता है डोमेस्टिकली मालदीव्स जाने वाले टूरिज्म को बढ़ा भी रहा होगा, प्रमोशन कर रहा होगा उनका, क्योंकि यहाँ पे चाइना इंडिया को आइसोलेट करना चाहता है। ठीक है, तो ये तो हो गई टूरिज्म की बात कि हाँ भाई टूरिज्म की फील्ड में ये जो मोहम्मद मुइज़्ज़ू का कंसेप्ट है कि इंडिया को सेग्रीगेट करो, इसमें थोड़ा बहुत तो वो सक्सेसफुल होते हैं नजर आ रहे हैं। फिर बात करते हैं मेडिकल टूरिस्ट की। ऑन एन एवरेज बीस हजार से चालीस हजार मेडिकल टूरिस्ट हर साल मालदीव से इंडिया जाते हैं ट्रीटमेंट के लिए, अलग अलग प्रॉब्लम के लिए। और इस ट्रीटमेंट के लिए जो मालदीव की सरकार है वो उनको थोड़ी बहुत सब्सिडी वगैरह भी देती है, जो भी गवर्नमेंट हेल्थ इंश्योरेंस है। अब मोहम्मद मुइज़्ज़ू ने अनाउंस किया जनवरी तेरह को कि जो हेल्थ इंश्योरेंस जिन कंट्रीज के लिए मिलता है उसमें इंडिया के साथ साथ यूएई और थाईलैंड भी शामिल है। तो बहुत सारे टूरिस्ट जो पहले इंडिया जा रहे थे वो यूएई और थाईलैंड जाने लगे। तो मतलब मालदीव्स की सरकार यहाँ पे ज्यादा ऑप्शंस दे रही है मालदीव्स के लोगों को कि हाँ भाई इंडिया के अलावा अगर तुम यूएई और थाईलैंड जाना चाहते हो तो वहां पे भी जा सकते हो। फिर मेडिकल टूरिज्म के रिस्पेक्ट में देखा जाए तो चाइनीज एड के साथ एक हंड्रेड बेड का हॉस्पिटल भी बनाया जा रहा है मालदीव्स के अंदर। फिर मिस्टर म्यूजू और जो जी जिनपिंग है चाइना का, उसने कुछ स्कीम्स भी साइन की हैं एग्रीकल्चर के फील्ड में, ताकि जो स्टेबल फूड्स हमेशा से मालदीव्स इंडिया से इंपोर्ट कर रहा है वो वहां पे डोमेस्टिकली ग्रो कर सके। फॉर एग्जाम्पल राइस हो गया, शुगर हो गया, फ्लोर हो गया, बड़े तादाद में मालदीव्स इन सारे प्रोडक्ट्स को इंडिया से इंपोर्ट करता है। लेकिन अब चाइना मदद कर रहा है कि हाँ भाई तुम लोकली उगा लो, इंडिया से मंगाने की जरूरत नहीं है। Maldives 95% percent granite, 40 percent steel bars and coils, 30 percent tubes और pipes, electric motor, cement, 65 percent flat rod iron and stainless steel sheets, 50 percent bulldozers India से इंपोर्ट करता है। अपना 80 परसेंट राइस, 60 परसेंट अंडे, 30 percent cattle meat, 50 percent onion, melons and nuts, 25 percent wheat और 45 percent crabs, shrimps and prawns और कैबेज और 40 परसेंट टमाटोज भी आपका मालदीव्स इंडिया से इंपोर्ट करता है। तो इन सब चीजों में जो इंपोर्ट डिपेंडेंस है मालदीव्स की इंडिया के ऊपर, इसको ये कम करने की कोशिश कर रहे हैं और इसमें एक्टिवली चाइना इनकी मदद कर रहा है।
तो भाई देखिए, जो प्रेजेंट सरकार है मालदीव्स की, इसने ऑन ऑल काउंट्स ये प्रूव कर दिया है कि they want to reduce their dependence on India and they want to increase their dependence on China. अब चाइना के ऊपर डिपेंडेंस इंप्रूव करके वो क्या प्रूव करना चाहते हैं, ओवरऑल कौन से हेड में चाइना उनकी ज़्यादा मदद कर सकता है, इसको तो हम कह नहीं सकते। इसको तो बस यही बोल सकते हैं कि हाँ भाई पॉलिटिकल आइडियोलॉजी के नाम पे चीज़ें हो रही हैं। अब इसमें आगे क्या होता है क्या नहीं होता, बट डेफिनेटली ये सारी चीज़ें स्ट्रेटेजिक पर्पसेस से इंडिया के फेवर में नहीं जा रही हैं, इंडिया के अगेंस्ट जाती नजर आ रही हैं। आगे चलते भाई, सुप्रीम कोर्ट से एक आप कह लो जजमेंट है, उस जजमेंट तो नहीं है, इनफैक्ट एक ऑब्जर्वेशन है हमारे सुप्रीम कोर्ट के जज का। एक सेवन जज की कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बैठी है और वो ये बात कर रही है कि जो शेड्यूल्ड क्लास है, शेड्यूल्ड क्लास में क्या सब कैटेगराइजेशन किया जा सकता है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। देखिए क्या लिखा, A seven judge constitution bench on Tuesday questioned why affluent subcaste among backward classes should not be excluded from the reservation list and made to compete in the general category. देखिए जो रिजर्व क्लासेस होती है, रिजर्व क्लासेस में जो लोग आगे निकल चुके हैं, वो रिजर्व क्लासेस जो कि एक्चुअली में आगे बढ़ चुकी हैं, उन लोगों को क्या रिजर्वेशन देना कंटिन्यू करना सही रहेगा या फिर उनको रिजर्वेशन से बाहर निकाल दिया जाए। यह क्वेश्चन विक्रम नाथ जी ने यहां पे पूछा है। हालांकि विक्रम नाथ जी ने यहां पे यह भी बोला है कि ओवरऑल शेड्यूल कास्ट की लिस्ट से या बैकवर्ड क्लासेस की लिस्ट से किसी कास्ट को निकालना या फिर उसको इंक्लूड करना, इसकी ताकत पार्लियामेंट के पास है और बाद में ओवरऑल प्रेसिडेंट उसके ऊपर अप्रूवल देगा। लेकिन इन्होंने क्वेश्चन कर दिया और अगर सुप्रीम कोर्ट ने क्वेश्चन कर दिया तो ये मैटर करता है। सुप्रीम कोर्ट का बोलना है कि भाई देखिए, जब रिजर्वेशन दिया गया था देश की आजादी के बाद, वो इसलिए दिया गया था कि कुछ क्लासेस फॉरवर्ड हैं और कुछ क्लासेस बैकवर्ड हैं, तो फॉरवर्ड क्लासेस कंपीट कर लेंगी, बैकवर्ड क्लासेस को आप बेनिफिट दो। लेकिन वो बैकवर्ड क्लासेस जो ऑलरेडी आगे निकल चुकी हैं, उनके जनरेशंस आगे भी ओवरऑल रिजर्वेशन लेते रहें, इसका कोई मतलब नहीं। तो जो क्लासेस ऑलरेडी आगे निकल चुकी हैं आप उनको रिजर्वेशन की लिस्ट से बाहर कर दो। तब आपको पता ही है कि इसमें कितनी सारी पॉलिटिक्स दोस्तों यहाँ पे होनी शुरू हो जाएगी। पंजाब की जो अच्छा एक और क्वेश्चन पे यहाँ पे, अच्छा ये सारी क्वेश्चन मतलब मैटर पहुंचा कैसे सुप्रीम कोर्ट में? सुप्रीम कोर्ट में मैटर पहुंचने की वजह ये है दोस्तों, देखिए socially and educationally backward classes में सब कैटेगराइजेशन की बात हो रही है। जो ओबीसी कोटा होता है, अदर बैकवर्ड क्लासेस का कोटा, उसके अंदर बहुत सारे राज्यों में ये मुद्दा चल रहा है कि भाई इसके अंदर आप क्लासेस बनाइए, सेग्रीगेशन बनाइए कि कौन सी क्लास ज्यादा, कास्ट ज्यादा बैकवर्ड है और कौन सी कास्ट कम बैकवर्ड है। लेकिन ये सब कैटेगराइजेशन शेड्यूल कास्ट में नहीं होता है दोस्तों। तो क्या ये कैटेगराइजेशन शेड्यूल कास्ट में हो सकता है? तो देखिए पंजाब की सरकार ने एक लॉ बनाया था, Punjab schedule caste and backward classes reservation in services act 2006। इसका जो सेक्शन 4-5 था वो इंपॉर्टेंस दे रहा था, फर्स्ट प्रेफरेंस दे रहा था वाल्मीकिस को और मजहबी सिख्स को, इनको पहले रिजर्वेशन दिया जा रहा था।
लेकिन 2006 के इस एक्ट को खारिज कर दिया था 2010 में पंजाब की हाई कोर्ट ने। क्या कोट करते हुए? सुप्रीम कोर्ट के फाइव जज कॉन्स्टिट्यूशन जजमेंट के ईवी चिन्नैया केस को कोट करते हुए। ईवी चिन्नैया केस में यह बोला गया कि भाई देखिए, first of all schedule caste की लिस्ट के अंदर लाने की ताकत फाइनली किसके पास है? प्रेसिडेंट के पास है under article 341 of the constitution. और इस कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने यह भी बोला था कि जो शेड्यूल कास्ट है ये होमोजीनियस ग्रुप्स हैं, इनके अंदर आप सब क्लासिफिकेशन नहीं कर सकते। लेकिन पंजाब की राज्य सरकार बोल सकती है कि भाई शेड्यूल कास्ट के अंदर भी सब क्लासिफिकेशन हो सकता है, क्योंकि there is very much a possibility कि स्टेट वाइज शेड्यूल कास्ट के अंदर हो सकता है कि कुछ कास्ट या कुछ ग्रुप्स फॉरवर्ड हो और कुछ ग्रुप्स बैकवर्ड हो। तो हम कुछ ग्रुप्स जो बैकवर्ड है उनको इंपॉर्टेंस दे सकते हैं, जैसे कि पंजाब ने 2006 में वाल्मीकिज और मजहबी शिप्स को ज्यादा इंपॉर्टेंस देने की बात की, क्योंकि उनको लगा कि शेड्यूल कास्ट के अंदर ये जो पर्टिकुलर ग्रुप है ये ज्यादा बैकवर्ड है। तो बेसिकली पंजाब की सरकार का बोलना है कि वीक में भी जो वीकेस्ट है उसको हम प्रेफरेंस दे सकते हैं, शेड्यूल कास्ट को एक यूनिफॉर्म कैटेगरी बना के इसके अंदर सब कैटेगराइजेशन को अलाउ ना करना यह गलत है। तो इस बात को लेके यहां पे सुप्रीम कोर्ट के अंदर बहस जारी है। तो याद रखिएगा दोस्तों, socially and educational backward classes के अंदर सब कैटेगराइजेशन अलाउड है, जो ओबीसी का कोटा है उसके अंदर सब कैटेगराइजेशन अलाउड है, लेकिन शेड्यूल कास्ट के अंदर सब कैटेगराइजेशन अलाउड नहीं है। विच जज, किस जजमेंट के हिसाब से? ईवी चिन्नैया सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के हिसाब से, जिसमें पांच जज की कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बैठी थी और उसके अगेंस्ट ही सुप्रीम कोर्ट की अब सेवन जज की कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बैठी है, जो कि इस बात के ऊपर डिसीजन लेगी कि क्या शेड्यूल कास्ट के अंदर सब कैटेगराइजेशन हो सकता है या शेड्यूल कास्ट एक यूनिफॉर्म ग्रुप माना जाएगा ईवी चिन्नैया जजमेंट के हिसाब से। ठीक है भाई, आगे चलते हैं। ये एक छोटी सी न्यूज है, Houthis uncrewed surface vessels. Uncrewed vessels क्या होते हैं? अनक्रूड वेसल्स आप कह लो ड्रोन हो गए, जैसे ड्रोन होता है ना, अब प्लेन उड़ रहा है ऊपर, ड्रोन उड़ रहा है ऊपर, उसके ऊपर बम वगैरह लगा हुआ है, कहीं पे भी बम गिरा देगा, कोई पायलट नहीं बैठा है उसमें। उसी प्रकार से समुद्र में बहुत सारे ऐसे अनक्रूड सरफेस वेसल्स घूमते रहते हैं दोस्तों, जिसके अंदर कोई क्रू नहीं बैठा, उसके अंदर बम भी लगे हुए हैं, ठीक है ना, सेल्फ डिस्ट्रक्ट हो सकती है, वो बम फेंक सकती है, ठीक है ना, वो गोलियां चला सकती है, लेकिन अंदर कोई क्रू नहीं है। तो एक प्रकार से पानी की सरफेस पे चलने वाला ड्रोन शिप हो गया ये हाउदीज अनक्रूड सरफेस व्हीकल। तो ऐसे बहुत सारे अनक्रूड सरफेस व्हीकल्स को हाउदीज ने डिप्लॉय कर रखा है रेड सी के पास, और यूएस ढूंढ ढूंढ के इन south Houthi uncrewed surface vessels को उड़ा रहा है, जैसे टू एक्सप्लोसिव लेडन यूएसवी को भी रिसेंटली यूएस मिनिस्ट्री ने तबाह कर दिया। यूएस की डिफेंस का बोलना है कि भाई हाउदीज इस प्रकार के अनक्रूड सरफेस वेसल्स को डिप्लॉय करके यूएस और उसके अलाइज की नेवी को तो थ्रेटन कर ही रहे हैं, साथ साथ जो कॉमर्शियल शिपिंग निकल रही है रेड सी से उसको भी यहाँ पे थ्रेटन कर रहे हैं, तो ये गलत है, हम इसको रोक के रहेंगे। ये बेसिकली टॉपिक है। तो I hope आज के इस पर्टिकुलर डिस्कशन में आपको कुछ ना कुछ यूजफुल जानने को मिला होगा। अपने व्यू पॉइंट मुझे जरूर बताइएगा दोस्तों, और आप चाहे तो इस मेंटरशिप कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत ही मेहनत से और बहुत ही ऑर्गेनाइज तरीके से मेंटरशिप कोर्स मैंने आपके लिए बनाया है। So thank you for watching friends, अपना ध्यान रखिए, पढ़ते लिखते रहिए। Have a great.